Welcome to Eklavya study point and I am Sachin. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने परीक्षाओं पर क्या कहा था आज, ठीक है। और cbse की ये latest news है जिसमें हम जानेंगे कि जो वो याचिका थी उस पर आखिर क्या बातें हुई, ठीक है, क्या फैसला आया है, आइए देखते हैं। और आपको एक बहुत बड़ी जानकारी देना चाहूंगा, हमने अपना एक नया चैनल बनाया है Eklavya Info. अगर आपको नहीं पता तो आपको बता दूं कि इसमें आपको डेली लाइफ से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होती हैं, जो आपकी क्वेरीज होती हैं, जैसे कि कौन से कोर्स को करने के लिए क्या करना होगा, ठीक है, आपको अगर ये बनना है तो उसके लिए क्या करना होगा, और भी बहुत सारे मुद्दे हैं जैसे कि मास्टरबेशन, जिसके ऊपर कोई खुल के बात नहीं करता, हमने उसको भी आपको एक साइंटिफिक वे में मतलब समझाने के लिए पूरी एक सीरीज बनाई है उसके लिए। सोशल मीडिया एडिक्शन और भी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, टीचर कैसे बनते हैं, ये सबके जवाब आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे। तो इसको आप सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इसका लिंक दे दूंगा, आप जाके इसको विजिट करो और इस चैनल को भी आपको प्यार देना है जैसे कि आपने इस चैनल को दिया है। अब हम आगे अपने अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो CBSE 12th exam supreme court live, यहाँ पे जो अपडेट आया था, ठीक है, अमर उजाला का जो ये वेबसाइट में से जो आया है, इसमें मैं आपको बताता हूँ। इसमें लिखा है कि 12वीं परीक्षाओं को लेकर सुनवाई स्थगित कर दी गई है। अभी कुछ समय के लिए इसको रोक दिया गया है सुनवाई को, ठीक है, और केंद्र ने 2 दिन का समय मांगा है। यहाँ पे आप ये समझ के चलो कि अब आज जो डिसीजन आना चाहिए था वो अब थोड़ा सा लेट आएगा, कम से कम 2 दिन आपको रुकना पड़ेगा। 2 दिन का टाइम मांगा है यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने। और देखते हैं डीपली इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखो, आज की जो सुनवाई हुई उसमें सुप्रीम कोर्ट छात्रों के पक्ष में दिखा, यानी कि सुप्रीम कोर्ट जो है मतलब स्टूडेंट के साथ था, ऐसा देखने में लग रहा था, क्योंकि सुनवाई के दौरान पीठ ने कहा कि परीक्षाओं के मामले पर गुरुवार को अंतिम फैसला होगा, यानी कि थर्सडे को आपका फाइनल डिसीजन आ सकता है। और कोर्ट इस संबंध में अधिकारियों को समय देना स्वीकार करती है। केंद्र सरकार ने थोड़ा टाइम मांगा है तो उसको समय दे दिया गया। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने संकेत दिया है कि वह पिछले साल की नीति के अनुरूप निर्णय की उम्मीद कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट कहीं ना कहीं, जो आदरणीय सुप्रीम कोर्ट है वो ऐसा चाहती है कि जो पिछले साल जैसे कि एग्जाम कैंसिल हुए थे, कुछ इसी तरीके से निर्णय आए, ठीक है, जब बोर्ड ने परीक्षा रद्द कर दी थी जैसे कि हुआ था, तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो कुछ ऐसा ही चाहता है। cbse ने 26 जून 2020 को सुप्रीम कोर्ट में लंबी बहस के बाद लंबित कक्षा 12वीं की बोर्ड परीक्षाओं को रद्द करने का निर्णय प्रस्तुत किया था। पिछले साल भी बहुत गर्मा गर्मी हो गई थी इस टॉपिक पे और अंत में एग्जाम को रद्द करना पड़ा था, ठीक है। अब आगे देखते हैं क्या है। इस महामारी के बीच कक्षा 12वीं की बोर्ड परीक्षा रद्द करने की मांग करने वाली जो याचिका थी उस पर आज दूसरी तारीख की, मतलब 28 मई को भी हुआ था, लेकिन कोई डिसीजन नहीं निकल पाया था। और ठीक है, उसके बाद आज का टाइम दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने पिछली सुनवाई में याचिकाकर्ता सुप्रीम कोर्ट की एडवोकेट ममता शर्मा, ठीक है, याचिकाकर्ता कौन है? ममता शर्मा जी हैं जो कि एडवोकेट हैं। और ममता शर्मा को केंद्र cbse और CISCE, ठीक है, को एडवांस कॉपी देने को कहा था। कोर्ट ने आगे ये भी कहा था कि केंद्र cbse वगैरह की सुनवाई के लिए उपस्थित होने के बाद वे 31 मई को याचिका पर फैसला करेंगे, यानी कि आज ये फैसला आना था, पर अब थोड़ा और इसको स्थगित कर दिया गया है। एडवोकेट ममता शर्मा द्वारा जो दायर याचिका में केंद्र और cbse और जो और भी जो मतलब ये था, ठीक है, ICSE और ये कक्षा 12वीं की परीक्षाओं को रद्द करने का निर्देश देने की मांग की गई थी इस याचिका में, कह के कि बच्चों की जान को खतरा हो सकता है। याचिका में अधिवक्ता ने उच्चतम न्यायालय से राष्ट्रीय परीक्षा आयोजित करने वाले अधिकारियों को विशिष्ट समय सीमा के भीतर वस्तुनिष्ठ पद्धति के आधार पर कक्षा 12वीं के परिणाम घोषित करने का निर्देश देने का अनुरोध किया, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो लगभग पेरेंट्स ने भी इस महामारी के बीच कुछ ऐसी मांग की कि एग्जाम कैंसिल होने चाहिए। जो अभिभावक थे लगभग 7,000, वो भी रद्द करवाने के पक्ष में थे और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था। अब आगे और अगर हम देखें जो लेटेस्ट अपडेट है वो ये था कि a decision on conducting the exams और keeping it on hold और a decision on a revised CBSE exam pattern will be announced soon. या तो एग्जाम को लिया जाएगा, इसको या तो होल्ड कर दिया जाएगा, या जो कुछ नया पैटर्न जो जिसकी बात चल रही थी इस पे भी कुछ अगर होगा तो वो जल्दी ही कुछ फ्यू डेज में हमारे सामने आ जाएगा। और अगर हम देखें the government will take a final decision within the next 2 days। 2 दिन के अंदर सरकार अपना फैसला सुना देगी कि क्या वो करने वाली है। जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं वो खुद सुना सकते हैं आके। Whether to conduct class 12th board exams amidst the COVID-19 pandemic, the Supreme Court was informed on Monday। ठीक है, या तो मतलब एग्जाम लेने हैं या नहीं लेने, जो भी है पता चल जाएगा। और सुप्रीम कोर्ट में अगर हम यहाँ पे देखें तो मंडे को attorney general K.K. Venugopal told this to a bench of justices A.M. Khanwilkar and Dinesh Maheshwari, which said if the center decides to depart from the last year policy। यहाँ पे थोड़ी ये कोर्ट के अंदर बात चली कि अगर केंद्र सरकार पिछले साल जिस तरीके से जो एग्जाम को कैंसिल कर दिया गया था, जो प्रीवियस ईयर पॉलिसी थी, अगर उसको बदलकर कोई नई पॉलिसी है केंद्र सरकार के पास, या जो भी मतलब अगर cbse के पास नई कुछ पॉलिसी है, then it must give tangible reasons, कुछ रीजन दिए जाएं, ठोस रीजन, किस वजह से आप एग्जाम करवा रहे हो या क्या रीजन आपके पास नई पॉलिसी को लेके क्या रीजंस हैं, ठीक है। नो इशू, you take the decision, you are entitled to it if you are departing from policy of last year. अगर केंद्र सरकार को यहाँ पे ऐसा ही कुछ कहा गया अंदर, ठीक है, जो मतलब अंदर यही बात हुई कि अगर आप पिछले साल से हटकर कोई डिसीजन लेते हो तो आप उसका कोई जेन्युइन कारण बताओ कि हाँ भाई ये होना चाहिए, ठीक है। ऐसा हुआ। इसी के साथ जो है सुनवाई को थोड़ा रोक दिया गया और यही सरकार को 2 दिन का टाइम दिया गया है। अब फाइनल आपको मैं क्या बताऊं, आप भी डेली उम्मीद में रहते हो कि कुछ नया अपडेट आएगा, तो अपडेट कम से कम जो आ रहा है मैं आपको बता रहा हूं और आगे भी ऐसे ही अपडेट आपको बताता रहूंगा। उम्मीद यही है कि 1-2 दिन में सरकार बता देगी, जैसा भी होता है हम मतलब उसका सम्मान करते हैं, जो भी मतलब अब डिसीजन आएगा कोर्ट अपना काम कर रही है और सरकार अपना काम कर रही है, तो हमें वेट करना है, जस्ट वेट एंड वॉच। तब तक आप जुड़े रहिए हमारे चैनल से और नए चैनल पे कुछ जब तक माइंड फ्रेश करिए अपना, वीडियोस देखो यार, टेंशन फ्री रहो और कुछ अपना करियर रिलेटेड वीडियोस वहां पे देखो, आगे का सोचो और जो होगा अच्छा ही होगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकन को दबा देना ताकि आने वाले वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी और हमारा नया चैनल कैसा लगा, और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर कर देना। और आपसे यही रिक्वेस्ट है, जो न्यू चैनल है उस पर थोड़ा सा प्यार दिखाओ भाई, शेयर करो अपने फ्रेंड्स वगैरह में, और जिससे हमें भी मोटिवेशन मिले और हम वीडियो बनाते रहें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।